चेयर पे चले आते हैं। जिस व्यक्ति को सरकारी नौकरी की कुर्सी पे बैठना था वो व्हील चेयर पे चला आता है और मार्च यानी कि छह से सात महीने में इन्होंने दो लाख सब्सक्राइबर का आंकड़ा छू लिया है और फेसबुक वगैरह पे भी पैंतीस चालीस हजार के करीब करीब आप लोगों के फॉलोअर्स आपने गेन किया है। सही बात है।
हाँ हाँ।
कहा जाता है कि लोग अपने पति से अगर पति किसी परेशानी में है तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस कलयुगी युग में उनको कलयुगी जोड़ी कहना गलत नहीं होगा, वो लोग साथ छोड़ करके चले जाते हैं। और इस स्थिति में करीब करीब भाई ने भाई साहब ने जैसे बताया कि तीन से चार साल आपने इनका साथ अभी तक दिया और अभी तक आप साथ देते आ रही हैं, तो ये हौसला कहाँ से आ रहा है?
बस भगवान की देन है।
भगवान की देन है
और हम दोनों का प्यार।
बाकी इनका ये प्ले बटन आप देख सकते हैं जो कि यूट्यूब की तरफ से एक लाख सब्सक्राइबर पूरा होने पर मिलता है। और मेरा अनुमान है कि बहुत कम लोग ही ऐसे होंगे जो छह महीने के अंदर इस माइलस्टोन को छू लेते हैं। एक हमारे बगल में जिस शख्स को आप देख रहे हैं, इनको देख करके आपको लग रहा होगा कि ये फिजिकली चैलेंज्ड है, लेकिन ये वो कार्य कर रहे हैं जो शायद आप करने के बारे में सोचते रह जाते होंगे, भले ही आप अपने पांव पे चल पा रहे होंगे और सारे कार्य खुद से कर रहे होंगे। देख लीजिए, ये जोड़ी है हमारे बगल में, नूतन व्लॉग्स करके ये लोग यहाँ पर एक चैनल चलाते हैं। लेकिन उससे पहले की कहानी जरा आप लोगों को बताएं तो आप अचरज में पड़ जाएंगे। भाई साहब सरकारी नौकरी की प्रिपरेशन करते हैं, दो तीन एग्जाम निकालने वाले होते हैं, फिजिकल की तैयारी कर रहे होते हैं और उनके साथ ट्रेजेडी हो जाता है। एक कॉलेज में ये जाते हैं, वहां पर प्रैक्टिस कर रहे होते हैं और एक चोट की वजह से इनका पूरा शरीर पैरालाइज्ड हो जाता है। सही बात है, ये सही घटना है
जी, एकदम सही है।
और उसके बाद क्या था, इन्होंने ये नहीं सोचा कि मेरा जीवन खत्म हो गया। हॉस्पिटल में जाते हैं, वहां पर हॉस्पिटल में इनका इलाज चलता है, फिर ये व्हील चेयर पे चले आते हैं। जिस व्यक्ति को सरकारी नौकरी की कुर्सी पे बैठना था वो व्हील चेयर पे चला आता है और आखिरकार इन्होंने लाइफ से हार नहीं मानी। आज स्थिति ये है कि पहले से बहुत सामान्य स्थिति में ये आ गए हैं। पहले तो चेयर पे बैठ भी नहीं पाते थे, लेटे रहते थे, लेकिन अब चेयर वगैरह पे बैठते हैं। और इसमें सबसे ज्यादा साथ किसी ने अगर दिया है तो वो इनकी पत्नी है। क्या नाम है आपका? क्या आपका ही नाम नूतन है? ये सवाल रहना चाहिए।
हाँ, मेरा ही नाम नूतन है।
और व्लॉग चैनल आपका ही आइडिया था?
हाँ, आइडिया तो मेरा ही था, हम दोनों मिलके ही शुरू किए थे।
कितने समय पहले आपने ये व्लॉग चैनल शुरू किया था?
अगस्त में किए थे हम लोग।
अगस्त में, यही जो बीता, अभी जो बीता दो हज़ार तेईस का अगस्त।
हाँ हाँ।
और अभी सब्सक्राइबर बेस वगैरह कितना है उस पर?
दो लाख साठ हज़ार है ना?
जी, दो लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर इन्होंने अगस्त से लेकर के, ये अभी मार्च का महीना चल रहा है, करीब कर, करीब करीब अगर जोड़ा जाए तो सितंबर, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, यानी कि छह से सात महीने में इन्होंने दो लाख सब्सक्राइबर का आंकड़ा छू लिया है। और फेसबुक वगैरह पे भी पैंतीस चालीस हजार के करीब करीब आप लोगों के फॉलोअर्स आपने गेन किया है। सही बात है।
हाँ हाँ।
तो लोगों का प्यार और आशीर्वाद कैसा मिल रहा है? लोग कमेंट करते होंगे, लोग बताते होंगे आपके बारे में, तो कैसा मिल रहा है वो?
बहुत अच्छा लगता है, लोग हमारे बारे में इतना अच्छा अच्छा कमेंट्स करते हैं ना, आप खुद जाके देखिए वहाँ पे, आप देखिएगा तो आपको दिल छू लेगा, ऐसा कमेंट्स रहता है वो।
बिल्कुल। और पति का आप इतना ज़्यादा साथ दे रही हैं, जहां पर अमूमन देखा जाता है कि लोग अपने पति से अगर पति किसी परेशानी में है तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस कलयुगी युग में उनको कलयुगी जोड़ी कहना गलत नहीं होगा, वो लोग साथ छोड़ करके चले जाते हैं। और इस स्थिति में करीब करीब भाई ने भाई साहब ने जैसे बताया कि तीन से चार साल आपने इनका साथ अभी तक दिया और अभी तक आप साथ देते आ रही हैं, तो ये हौसला कहाँ से आ रहा है?
बस भगवान की देन है।
भगवान की देन है।
और हम दोनों का प्यार।
अच्छा, अब देखिए इतनी अच्छी बात इन्होंने कही है कि जो बात आज के जनरेशन को सीखनी चाहिए, जहां आज का जनरेशन हमारा दूसरे ही तरफ डोल रहा है, हमारा आज का जनरेशन कह रहा है कि भाई ठीक है हम लोग साथ में हैं, लेकिन एक समय के बाद तुम परेशानी में हो तो मैं तुम्हें छोड़कर चला जाऊंगा, और यही रवैया चल रहा है। उस जनरेशन में कहीं ना कहीं ये लोग एक मिसाल है और कहीं ना कहीं हमारे समाज को एक पॉजिटिव व्यू दे रहे हैं। बाकी इनका ये प्ले बटन आप देख सकते हैं जो कि यूट्यूब की तरफ से एक लाख सब्सक्राइबर पूरा होने पर मिलता है और मेरा अनुमान है कि बहुत कम लोग ही ऐसे होंगे जो छह महीने के अंदर इस माइलस्टोन को छू लेते हैं। एक लाख सब्सक्राइबर आपका कब हुआ था?
एक लाख दिसंबर में हो गया था।
दिसंबर में, मतलब कि तीन से चार महीने में एक लाख सब्सक्राइबर आपने छू लिया था।
हाँ हाँ।
वाकई मायने में इनकी कहानी बहुत मोटिवेटिंग है और इनकी कहानी अगर आप सुनते हैं तो आप क्या सोचते हैं, ये प्रतिक्रिया आपकी होगी। कमेंट सेक्शन में जाके अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें। इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें।